इस वीडियो में हम देखेंगे reasoning and general awareness strategy for SSC CGL 2025। Already math का और इंग्लिश का स्ट्रेटेजी वीडियो अपलोडेड है चैनल पे, अगर आपने नहीं देखा हुआ है तो जाके देख लेना। और फॉर your convenience मैं नीचे कमेंट सेक्शन में दोनों वीडियो के लिंक प्रोवाइड कर देता हूँ। अब बात करते हैं Reasoning कैसे पढ़ेंगे और जनरल अवेयरनेस कैसे पढ़ेंगे, तो एक एक देखेंगे। पहले मैं Reasoning के बारे में बताऊँगा, फिर जनरल अवेयरनेस के बारे में बताऊँगा। बहुत हवा चलता है कि Reasoning बहुत ही ईजी है और ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसी ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से Reasoning में कम स्कोर हो जाता है। बात ये नहीं है कि Reasoning के डिफ़िकल्ट क्वेश्चन आते हैं, Reasoning के ईजी क्वेश्चन ही आते हैं, लेकिन एक एस्पिरेंट का ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से वो इग्नोर कर देता है सब्जेक्ट और उसी वजह से वो अटेम्प्ट नहीं कर पाता है। हालांकि उसको सारे क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन फिर भी वो एग्ज़ाम में जितने समय उसका जो टाइम बाउंड होता है उसके अंदर वो सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट नहीं कर पाते, क्योंकि कुछ मिस्टेक्स वो कर जाता है अपने प्रिपरेशन के दौरान पे। तो वो मिस्टेक आप ना करो, इसीलिए मैंने डिटेल में वो चीज़ जो हाईलाइट कर दे रहा हूँ, कुछ पॉइंट्स जो आपको जानना ज़रूरी है और उसको आपको फॉलो करना ज़रूरी है प्रिपरेशन के दौरान, ताकि आप एट the end exam में वो गलती ना करो। दोस्तों, Reasoning में जब हम Reasoning के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले दिमाग में आता है कि ये बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है। हाँ, ये ईजी सब्जेक्ट है, लेकिन आपको उसको केयरफुली डील करना होगा। कैसे? दो चीज़ इसमें है, एक होता है लर्निंग और एक प्रैक्टिस। बस ये दो चीज़ अगर आप रखोगे इसको सिंसियरली, then definitely आपको ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है, इसमें अच्छा स्कोर कर जाओगे। तो सबसे पहले क्या करना होगा, आपके पास एक किताब होना चाहिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का, जो MCQs होते हैं, तो कोई भी पब्लिकेशन हो फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे आप किरण का ले लो, चाहे आप पिनाकल का ले लो, और या भी और कोई पब्लिकेशन अगर आपके नॉलेज में है तो उनका भी ले सकते हो, लेकिन कोई एक लेना, सारे लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि सारे में क्वेश्चन सेम ही हैं। ठीक है, तो आपको क्या करना है, कोई भी MCQ वाले बुक ले लेना है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के, जो SSC में आते हैं या CGL में हो या CHSL में, जितने भी वैरायटी SSC के एग्जाम्स है सारे में जो Reasoning के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, जो भी क्वेश्चंस आए हैं, वो एक कलेक्शन आपका एक बुक आपके पास होना चाहिए। उसके साथ साथ आपके पास कोई भी पेड कोर्स हो या फ्री में यूट्यूब में आप देख सकते हो। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि जो पेड कोर्स होते हैं वही लोग अच्छा कर लेते हैं और जिनके पास फ्री है वो अच्छा नहीं कर पाते, ऐसा नहीं है, एक बहुत बड़ा मिथ है। आपके पास जो अवेलेबल है, आपके पास अगर पैसा है, एफर्ट कर सकते हो तो कोई भी पेड वाला ले लो, अगर नहीं कर सकते तो आप यूट्यूब से पढ़ लो, क्योंकि यूट्यूब में भी बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट हैं फ्री में अवेलेबल, लेकिन इतने सारे कंटेंट है कि आप उसमें छांट नहीं पाते हो। तो आप कोई भी सोर्स ले लो, बस ये दो सोर्स चाहिए, एक किताब, एक लर्निंग वीडियोस।
क्या करना है, सबसे पहले जब आपके पास किताब आ जाता है तो चैप्टर वाइज उसमें सारे चैप्टर्स क्वेश्चंस दिए हुए हैं। इनिशियली आपको मे बी सारे चैप्टर्स नहीं आते होंगे, तो क्या करना, जो भी चैप्टर आप किताब खोले, सिलेबस आपका पहले कंटेंट पेज में होगा, तो सबसे पहले जो चैप्टर दिख रहा है वो चैप्टर के आपको पहले सीखना होगा कि वो चैप्टर में क्या है। ठीक है, कोई भी चैप्टर, मतलब फॉर एग्जांपल ब्लड रिलेशन, तो ब्लड रिलेशन आपने पिक किया और उसके वीडियोस आपने यूट्यूब में सर्च किया और यूट्यूब में बहुत सारे अच्छे अच्छे लेसन्स हैं। मैं यहाँ पे यूट्यूब को ज़्यादा प्रमोट कर रहा हूँ क्योंकि मैं भी यूट्यूब से ही पढ़ा हुआ था, तो पॉसिबल है यूट्यूब से पढ़ना, ऐसे कुछ ज़रूरी नहीं है कि आपके पास पेड ही होना चाहिए। ठीक है, तो यूट्यूब में से आप कोई भी चैप्टर ले लो, जो आपने चैप्टर सेलेक्ट किया, पहला चैप्टर आपने किताब में देखा, वही चैप्टर को आपने यूट्यूब से पढ़ लिया, पहले समझ लिया कोई भी टीचर से, या तो आपके पास अगर पेड कोर्स है तो आप पेड कोर्स से भी कर सकते हो। एक बार आपने चैप्टर को अच्छे से समझ लिया तो अब बारी है आपका वही किताब का जो पहला चैप्टर है उसमें क्वेश्चंस दिए हुए हैं, वो क्वेश्चंस को लगाने हैं आपको। तो सारे सारे क्वेश्चंस को एक एक क्वेश्चंस करके आपको सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं वही मेथड से जो मेथड आपने वीडियो में सीखा हुआ है। ठीक है, किताब का एक्सप्लेनेशन पे आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब जब आप मैथ और reasoning देखते हो तो वहाँ पे कुछ ट्रिक्स होते हैं जो आपको ट्रिक्स पता होना चाहिए, तो वो आप सीखते हो वीडियो में और उन्हीं ट्रिक्स को अप्लाई करके आप वही किताब के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हो। तो इससे क्या हुआ, आप थ्योरी सीखे और उसको इम्प्लीमेंट किए, तो ये धीरे धीरे करके आपका सबकॉन्शियस माइंड में डेवलप होता चला जाएगा। तो सारे क्वेश्चन ऐसे आपको सारे चैप्टर्स पहले वीडियो से देखने हैं, फिर वही चैप्टर्स को प्रैक्टिस करने हैं। ऐसा नहीं कि आज वीडियो देख लिया और 5-6 दिन के बाद आप क्वेश्चंस कर रहे हो, वैसे काम नहीं चलेगा। आपको सीरियस होना पड़ेगा। आप पहले वीडियोस देखोगे और तुरंत उसके बाद ही आप उसी चैप्टर के क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। ऐसे करके आपको रिपीट करना है हर चीज़ को। ठीक है, एक बार आपने किताब ख़त्म कर लिया, आप एक बार आपने सारे वीडियोस देख लिए, और हाँ हो सके तो आप एक छोटे छोटे नोट्स भी बना लेना। कोई इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो याद रखने वाला है, ऐसा नहीं है कि मतलब डिटेल में वीडियो जब देख रहे हो हर चीज़ लिखे जा रहे हो, ऐसा नहीं करना, वेस्ट ऑफ टाइम है वो। समझने की कोशिश करो हर चीज़, और उसमें से अगर कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स आपको लगे कि हाँ ये मुझे नोट करके रखना चाहिए, तो उसको एक नोट में लिख के रख सकते हो फॉर रिवीजन पर्पज़। एक बार आपने सारे वीडियोस देख लिए, सारे चैप्टर के, मतलब जितने जो बुक में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के जो बुक होते हैं चैप्टर वाइज, उसमें सारे चैप्टर्स एक बार आपने कंप्लीट कर दिए, तो उसके बाद आपको वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं है। आप वही क्वेश्चंस को रिपीट करता, मतलब आप रिवीजन मोड में आ जाओगे। ठीक है, आपको वो क्वेश्चंस को फिर से रिपीट करके प्रैक्टिस करना है। आपको फिर वीडियो नहीं देखना है क्योंकि ऑलरेडी आपने टाइम स्पेंड किया है सीखने में, अब आपको नहीं सीखना, आप ऑलरेडी सीख चुके हो, बस वही क्वेश्चंस को फिर से बार बार दोहराना है, बस इतना ही करना है दोस्तों रिवीजन में, इससे ज़्यादा नहीं करना है। अब ओवर कॉन्फिडेंस में आके क्या करते हैं कुछ लोग, इनिशियली पढ़ते नहीं हैं। एग्ज़ाम में जब एक महीना होता है एग्ज़ाम के लिए, बस वो किताब खोल देते हैं और पढ़ने की कोशिश करते हैं और वो सोचते हैं कि एक महीने पढ़ने से हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। एक महीने पढ़ने से आपका स्पीड, आपका जो लेवल है, जो पीक तक जाता है reasoning का, वो डेवलप नहीं हो पाएगा। तो आप टाइम मैनेजमेंट सही नहीं कर पाओगे, एग्जाम में क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। हालांकि आपको हर क्वेश्चंस का आंसर पता होगा, आपको आपके अंदर पोटेंशियल है कि क्वेश्चन सॉल्व कर जाओगे, लेकिन आप नहीं कर पाओगे एग्जाम में, क्योंकि एग्जाम में प्रेशर होता है। अब एक बार आपके सारे चैप्टर्स ख़त्म हो गए तो आप तो रिपीट कर रहे हो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर वाला बुक, उसके साथ आप क्विज देख सकते हो, क्विज प्रैक्टिस कर सकते हो। देखो, क्विज प्रैक्टिस क्यों किया जाता है, इसका इंपॉर्टेंस समझना ज़रूरी है। क्विज इसलिए प्रैक्टिस किया जाता है ताकि आपका टाइम मैनेजमेंट सही हो, टाइम इंप्रूवमेंट हो, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन करने की आपका पोटेंशियलिटी आपका डेवलप हो, इसलिए क्विज दिया जाता है। क्विज देने से आप समझ पाओगे कि कम समय में क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है, कौन से क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट करना है, कौन से क्वेश्चंस को बाद के लिए छोड़ना है और कौन से क्वेश्चंस को सिंपली इग्नोर करना है। ये आपको ओनली क्विज में ही समझ में आएगा, अदरवाइज़ आप इस चीज़ को नहीं समझ पाओगे। तो बीच बीच में प्रिपरेशन के दौरान में आप जब भी आपको टोटली, ऐसा नहीं कि इनिशियली आप लगा रहे हो, पूरा चैप्टर एक बार ख़त्म कर दो सारे चैप्टर्स, उसके बाद क्विज लगाना स्टार्ट करना। छोटे छोटे क्विज, 10 क्वेश्चंस, 15 क्वेश्चंस, बस, उससे ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है। जब आप फुल मॉक देने लगोगे तो उस टाइम आप दे सकते हो, लेकिन इनिशियली आपको वो सब देखने की ज़रूरत नहीं है। तो याद रखा आपने, फिर से रिवाइज़ कर दे रहा हूँ, आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर का एक बुक होना चाहिए, उसी बुक में से एक एक चैप्टर को चूज़ करके आपको वीडियोस देखना है, सीखना है और उसी बुक से प्रैक्टिस करना है। एक बार ख़त्म हो गया तो वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को आप रिपीटेडली प्रैक्टिस करते जाओ। एक बार ख़त्म हो गया फिर से स्टार्ट करो, फिर ख़त्म हो गया फिर से स्टार्ट करो, ऐसे करके आपको रिपीटेडली प्रैक्टिस करना है। बस इतना ही करना है reasoning के लिए दोस्तों, इससे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है reasoning में, और इससे कम भी नहीं चलेगा। अब बात करते हैं हम जनरल अवेयरनेस के बारे में, कैसे पढ़ें और कहाँ से पढ़ें, कौन से बुक के बारे में, कौन सा बुक हम रेफ़र करें और कैसे हम इसमें अपने मार्क्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। सबसे पहले बात, जनरल अवेयरनेस एक ऐसा सब्जेक्ट है जो मतलब डिसाइड करता है आपका मार्क्स कितने आएंगे फाइनल मेरिट में। देखो, प्रीलिम में तो क्वालिफाइंग नेचर है, लेकिन मेंस में भी जो जीके के क्वेश्चंस आते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपके मेरिट डिसाइड करने में। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप जनरल अवेयरनेस में पूरा ही दम लगा दे रहे हो, पूरा समय लगा दे रहे हो, लेकिन आप अपने मैथ, इंग्लिश, reasoning जो बेसिक सब्जेक्ट्स है इसको इग्नोर कर रहे हो। सबसे पहला आपका जो एम होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मैथ, इंग्लिश, reasoning में फुल टू फुल स्कोर करने के लिए। देखो, फुल टू फुल स्कोर करना पॉसिबल है, लेकिन ऐसा नहीं है कि मतलब हमेशा आपका 100% आ जाएगा, ऐसा नहीं है। लेकिन आपको ट्राई करना है कि मैक्सिमम आने के लिए वहाँ पे स्कोर। उसके बाद जीके में जितना भी स्कोर आता है वो बोनस जैसा होता है, ठीक है। और अगर आप जीके में ज़्यादा एफर्ट लगाने की कोशिश करोगे, जीके दोस्तों आपको पता ही है कि वास्ट है बहुत ज़्यादा, ठीक है। इसके जो क्वेश्चंस होते हैं आप जितना भी पढ़ लो, ऐसे क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं जो आपको नहीं पता होंगे। तो जो कॉस्ट टू बेनिफिट रेशियो ज़्यादा नहीं है, मतलब आप जितना एफर्ट लगाओगे उस हिसाब से आपका स्कोर नहीं आएगा, लेकिन आप जितना एफर्ट मैथ में लगाओगे उस हिसाब से आपका स्कोर आ जाएगा। जितना ज़्यादा एफर्ट आप इंग्लिश में लगाओगे उस हिसाब से आपका स्कोर बन जाएगा, जितना ज़्यादा एफर्ट आप reasoning में लगाओगे उस हिसाब से आपका स्कोर आएगा। लेकिन जीके में ये ट्रू नहीं है, ठीक है। तो आपको वाइजली आपको इसमें समय इन्वेस्ट करना होगा। ऐसा नहीं है कि दिन भर बैठ के पढ़ रहे हो। और कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं वो सोचते हैं कि यार जीके में वो 50 आउट ऑफ 50 प्री में लेके आ जाएंगे और मेंस में फुल स्कोर लेके आ जाएंगे। वो फुल स्कोर लेने के चक्कर में, लाने के चक्कर में वो बहुत अपना समय वेस्ट कर देते हैं, जो समय उनको वो 3 सब्जेक्ट में देना था। तो वो गलती नहीं करना। मैं इनिशियली स्टार्टिंग में स्ट्रैटेजी बताने से पहले आपको ये चीज़ समझा दे रहा हूँ ताकि आप ये गलती ना करो। अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हो तो आपको सबसे पहले जो प्रायोरिटी होता है वो 3 सब्जेक्ट हैं, math, English, reasoning. GK 4th number पे आता है और ज़्यादा समय आपको नहीं देना है, एक दिन में 1 घंटा बहुत होता है। तो क्या करना है, कोई भी एक किताब ले लो, आपको पता है मार्केट में कौन सा किताब चलता है, दोनों में से कोई एक भी किताब ले सकते हो, आर्यन पब्लिकेशन, लूसेंट, ये दोनों में से कोई एक ले लेना, ठीक है। दोनों मत खरीदना, पैसा का बर्बादी है और समय का भी बर्बादी, आप दोनों नहीं पढ़ सकते। तो कोई एक ले लेना, दोनों किताब अच्छे हैं। तो दोनों में से कोई एक किताब ले लिया और एक किताब ले लेना, वो है previous year question paper MCQ, या तो किरण का ले लो या तो पिनाकल का ले लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों एक ही टाइप के हैं, ठीक है। आपको जो अच्छा लगता है आप ले सकते हो, डिसाइड नहीं कर सकते तो कॉइन टॉस कर लेना, जो भी अच्छा है, ठीक है। तो मैं कॉइन टॉस करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ ताकि इससे आप समझ पाओ, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों किताब एक ही लेवल का है। अभी आपको क्या काम करना है, थोड़ा एक उल्टा काम करना है। नॉर्मली जो सोचते हैं वो पहले एक चैप्टर पढ़ लेंगे उसके बाद हम MCQ practice करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं करना है, आपको उल्टा करना है। पहले आपका MCQ solve करना है, उसके बाद उसके कंसर्न चैप्टर आपको पढ़ना है। मान लो आपने एंशिएंट हिस्ट्री चूज़ किया एक टॉपिक, और एंशिएंट हिस्ट्री के आपने पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के MCQs लगाने हैं। सॉल्व करो, आंसर देखो, आपको पता हो ना हो फ़र्क नहीं पड़ता है, आप देखो, सॉल्व करो, क्वेश्चन पढ़ो, 4 ऑप्शन देखो, चूज़ करने की कोशिश करो कौन सा आंसर होगा, और फिर आंसर देखो, एक्सप्लेनेशन पढ़ो, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे मूव करके आपको वो सारे एंशिएंट हिस्ट्री के क्वेश्चंस को ख़त्म करने हैं। उसके बाद आपको उसी एंशिएंट हिस्ट्री को लूसेंट या तो आर्यंत में से पढ़ना है।
समझ पा रहे हो? मैं सीधा तरीका नहीं बता रहा हूँ, यहाँ पे उल्टा तरीका बता रहा हूँ। क्यों, इसके बारे में बताने वाला हूँ, मैं आपको बताऊँगा क्यों ये उल्टा आपको पढ़ना है। अगर आप सीधा सीधा पढ़ोगे तो आप किताब में से हर चीज़ आपको लगेगा यार ये सारे इंपॉर्टेंट है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एग्ज़ाम में किस टाइप के क्वेश्चन पूछता है उसका नॉलेज आपको नहीं होगा अनलेस और अनटिल आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को गौर से देखोगे। तो उल्टा तरीका इसलिए बेनिफिशियल है क्योंकि यहाँ पे आप एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को कर लेते हो तो आपको समझ में आ जाता है कि क्वेश्चन किस हिसाब से पूछ रहा है, किस तरीके से पूछ रहा है क्वेश्चंस। वंस आपको नॉलेज हो जाएगा कि क्वेश्चन किस हिसाब से पूछ रहा है, तो आप जब किताब में से थ्योरी पढ़ोगे तो आपका नज़र वहीं पे जाएगा जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपको पता है कि क्वेश्चन जब आप एक पैराग्राफ पढ़ रहे हो तो कौन से कौन से लाइन में आपको समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चंस पूछ सकता है, क्वेश्चंस पूछने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। तो वो नॉलेज आपको तभी आएगा, वो जो आपको जो ऑटोमेटिकली आता है वो तभी आएगा जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को आपने गौर से देखा हुआ है। ठीक है, तो ये हमेशा ये उल्टा तरीका आजमाना। पहले आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाना है वो पर्टिकुलर टॉपिक का, फिर वो पर्टिकुलर टॉपिक को आपको किताब में से पढ़ना है। तो ये सारे चैप्टर जितने भी जीके के चैप्टर्स हैं आपको सारे वैसे ही करने हैं। पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, फिर थ्योरी, पहले क्वेश्चन फिर थ्योरी। एक बार आपका पूरा ख़त्म हो गया, ये पहला प्रोसेस है, ठीक है, आपको दोबारा रिपीट नहीं करना है इसको। एक बार ये प्रोसेस ख़त्म हो गया तो उसके बाद फ़र्क नहीं पड़ता आप पहले कौन सा कर रहे हो, लेकिन आपको दोनों पढ़ना है, आपको थ्योरी पढ़ना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी लगाना है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि वो जो एक्सप्लेनेशन में दिया होता है ना उसी में से कुछ क्वेश्चन पूछ लेगा। हमेशा वो इर्द गिर्द घूमता रहता है क्वेश्चन, ज़्यादा मतलब अलग से क्वेश्चन नहीं पूछेगा। तो कोई भी टॉपिक ले लो, कोई भी टॉपिक है उसको उसके अगर वो कोई क्वेश्चन है तो उस क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिया हुआ है, चार ऑप्शन के डिफरेंट डिफरेंट हिस्ट्रीज हैं, तो चारों ऑप्शंस क्या है आपको पता होना चाहिए। तो आप जितना एक्सप्लोर कर सकते हो तो एक एंजॉय करके पढ़ो, ऐसे ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा सीरियस नहीं होना जीके को लेकर। लेकिन ऐसा नहीं है कि टोटली इग्नोर ही कर दे रहे हो, एक दिन में 1 घंटा 1.5 घंटा देना बहुत है, ठीक है। आराम से कूल होके पढ़ो, समय है आपके पास। 25 CGL 2025 के लिए अगर प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर ऑलरेडी आप प्रिपरेशन में हो, प्रीवियस आपने प्रिपरेशन किया हुआ है तो आपके लिए अच्छा मौका है, इस बार मौका नहीं गंवाना है। जैसे कि reasoning में मैंने क्विज़ के बारे में बताया, इसमें भी बहुत सारे क्विजेस हैं, आप क्विज़ प्रैक्टिस कर सकते हो। इसमें टाइम मैनेजमेंट उतना फ़र्क नहीं पड़ता है, बस इतना इंपॉर्टेंट है कि कितना जल्दी आप क्वेश्चन को पढ़ के उसका सॉल्यूशन निकाल रहे हो। तो ऑलमोस्ट प्री में 5 मिनट में आपको 5 मिनट लगना चाहिए सारे क्वेश्चंस, 25 क्वेश्चंस करने के लिए, ठीक है। 5 मिनट से ज़्यादा टाइम आपको नहीं लेना है। अगर 5 मिनट से ज़्यादा टाइम ले रहे हो that means आपका रीडिंग स्पीड इम्प्रूव नहीं हुआ है, आपका रीडिंग स्पीड और ज़्यादा चाहिए ताकि आप 5 मिनट में 25 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लो।
टोटल देख लो, सारे अटेम्प्ट ना भी करो लेकिन आपको टोटल क्वेश्चंस को देख लेना है और जो जो अटेम्प्ट करना है वो आपको अटेम्प्ट कर लेना है within 5 minutes all 25 questions. तो दोस्तों ये रहा है reasoning का स्ट्रैटेजी और जनरल अवेयरनेस का स्ट्रैटेजी। I hope आपको समझ में आया है। I hope इसको आप इम्प्लीमेंट करोगे अपकमिंग SSC CGL 2025 के लिए। और कुछ डाउट है फर्दर रिगार्डिंग this, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। Thank you for watching this video. Have a nice day, take care.